कलमेश्वर तहसील में रिलायंस वेयर हाउस कन्याडोल में प्रबंधन द्वारा कामगार मजदूरों का शोषण किए जाने का आरोप कामगारों द्वारा लगाया जा रहा है।
एक और बढ़ती महंगाई बेरोजगारी के चलते अपने परिवार का दायित्व निभाने हेतु सुशिक्षित, अशिक्षित, बेरोजगार युवक युवतियां जस तस पगार या रोजी पर काम करने को मजबूर है। वहीं इन युवाओं की मजबूरी का लाभ उठाने वालों की भी कमी नहीं। बारह पंद्रह हजार रुपए की मासिक मेहनताने में उनसे जीतोड़ काम कराकर उनका शोषण किया जाना आम बात होती जा रही है। ऐसा ही मामला रिलायंस वेयर हाउस कन्याडोल में उजागर हो रहा है, जहां कामगारों की मजबूरियों का पूरे पूर लाभ उठाकर अपनी तिजोरियां भरने का कार्य वेयर हाउस प्रबंधन कर रहा है। रिलायंस वेयर हाउस में कामगार मजदूरों से आठ घंटे की जगह दस से बारह घंटे काम कराया जाता है। इसके अलावा ओवर टाइम के नाम पर या काम पूरा नहीं होने का दम दिखाकर दो दो घंटे का ओवर टाइम भी लिया जाता है और उन्हें इसका कोई भुगतान नहीं किया जाता। काम के दौरान कोई आराम नहीं दिया जाता। सरकारी नियमों के मुताबिक उन्हें पानी पीने, लघुशंका, दीर्घशंका आदि के साथ ही खाना खाने, छोटी मोटी जरूरतों के लिए भी 10 मिनट का ब्रेक नहीं दिया जाता है। कार्यस्थल पर पेयजल की व्यवस्था नहीं है। यहाँ मजदूरों को काम का टारगेट देकर काम कराया जाता है। इस वेयर हाउस में करीब दो से तीन हजार मजदूर काम करते हैं। किसी की अचानक तबीयत खराब होने पर अस्पताल ले जाने के लिए एम्बुलेंस की भी व्यवस्था यहाँ नहीं। हाल ही में एक ड्राइवर की अचानक दिल का दौरा पड़ने से मौत तक हो चुकी है। फिर भी वेयर हाउस प्रबंधन के कानों पर जू तक नहीं रेंग रही। रिलायंस वेयर हाउस के पीड़ित कुछ कामगार मजदूरों अपने ऊपर हो रहे अन्याय तथा शोषण के खिलाफ आवाज उठाने की कोशिश की तो उन्हें उनके प्रवेश पत्र वापस मांगकर कल से काम पर न आने की हिदायतें देकर डराया जाने लगा है। इस घटना की जानकारी कलमेश्वर तहसील शिवसेना संगठन को लगते ही उन्होंने वेयर हाउस पहुंचकर कामगारों से बात की, तब जाकर उन्हें कामगारों का शोषण होने की जानकारी प्राप्त होते ही वेयर हाउस प्रबंधक से मिले और उन्हें समस्याओं से अवगत कराया। शिवसेना कार्यकर्ताओं द्वारा कामगारों के आई कार्ड वापस कराए गए तथा उन्हें किसी भी प्रकार की तकलीफें नहीं देने का मौखिक आश्वासन प्रबंधन द्वारा दिया गया। पीड़ित कामगारों को न्याय दिलाने हेतु कलमेश्वर तहसील शिवसेना के बिरजू रघुवंशी, सुरेश पाटिल, राजू धार्मिक, सुशील लोनारे प्रयास किया है। वहीं पीड़ित कामगारों ने उपस्थित शिवसेना के पदाधिकारी द्वारा किए गए सहयोग के प्रति आभार माना है। BCN news के लिए सावनेर से किशोर ढूंढेले।